आप आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूरेंट स्पोर्ट सेर्विसिव योट्यूब चैनल दोस्तों आपको राइट साइड में एक और लोगो नजर आ होगा जो मेरे दूफरे चैनल 24R7 टीचर्व आनलाइन का है दोस्तों वो चैनल मैंने इस लिए क्रियेट किया है कि जो आपके मुश्किल अबजेक्ट हैं उनके बारे में आपको फिकाया जाए उनके बारे में आपको गाइड किया जाए उनके बारे में आपको मुख्ति लेक है financial management है और मुखली subject के lecture record करके अपने वहां पे रखे हैं तो आप उस channel पर जाएं और वहां पर जो videos या lectures available हैं उनसे भी फाइदा उठाएं और उनसे भी सीखें अगर आपको इन subject को सीखने में मसला आ रहा है दोफ्तो इस channel का जो URL है वो मैंने description में भी कर दिया है और इस video के इखताताम पर भी आपको मिल जाएगा मैं भी बता देता हूँ www.youtube.com slash teachers online for you आप इस पर जाएए इस channel को subscribe कीजिए और मुझे जैसे आपने VFF में पर्मोट किया है वैसे ही पर्मोट कीजिए दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो ENG 301 business communication की जो हमारी assignment number one आयू ही है उफ हवाले पे है assignment शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूँ के मेरी जतने भी वीडियो होती है वो फिरफ और फिरफ आपको idea देने के लिए होती है तो आप उसे idea लेकर खुद assignment अपनी बनाया करें और अगर उसमें कहीं पर कोई plus minus की गलती है तो आप उसे अपने end पे ठीक कर लिया करें बजाए इसके कि बार बार आप मुझे पूछते रहें दोस्तों चलिए हम देखते हैं कि हमारी assignment है क्या दोस्तों हमारी यह जो assignment है इसमें हमें दो question दिये गए है first question में पाड़ देता हूं जी courtesy is one of the basis creates of communication courtesy does not mean the use of old fashion expression such as your kind inquiry thank you and please rather in politeness that grow out of respect and concern for other it is the quality of enable a request to be refused without killing a hope a future business courtesy also require the use of non-discriminational expression that refer to any particular gender race ethics origin etc keeping this in mind and give paragraph and name the type of piousness used in each paragraph note there might be any bias-free paragraph also in the below given paragraph okay हमें कुछ paragraph दिये गए है हमने उनके इंतर जो piousness है वो बतानी है और उसमें कुछ paragraph हो सकते हैं कि वो non-wise हो तो देखते हैं जी सबसे पहले paragraph और इससे पहले मैं आपको कॉस्चन नंबर टू भी शेयर कर देता हूं people in the world are not exactly alike culture and countries are not in the same these differences however can carve problem in convenient your message each person mind in different form of other a result message sender meaning and receiver response are affected by many factors keeping in the mind the given description and identify the correct type of barrier from the given joy हमें दोनों questions के अंदर paragraph दिये गए हैं और हमने एक में बाइफनेफ बतानी है और दूफने में बताना है barrier तो उस्तोब मैं एक एक paragraph पढ़ते चला जाओंगा आपको उसकी बाइफनेफ यह barrier भी बताओंगा और यह भी बताओंगा कि यह वाली जू रीवन है यह है क्यों चलिए हम कॉस्चन नंबर वान के solution की टरफ चलते हैं और देखते हैं दोस्तो यह है हमारा कॉस्चन नंबर वन का solution और इसके अंदर जो पहला paragraph है यह है पर आपकोमेंट इसके अपरेकन चलते हैं दोस्तों की आपको मेंदेशन परेखते हैं यह वेइसने जिए नहीं है पर आपकोमेंटने इसके अपरेखते हैं वह है cultural discrimination क्योंकि ब्राकुंबामा इव बिलॉंग तो दा अफ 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 रिका और वो अफ अफ रिकन है और ही एंट्रिंग इंटू दा American White House वो अब जो है प्रेविडेंट बना है अमेरिका का तो इस लिए जो अफ रिका का culture है that is different from the American culture तो इस लिए मैंने यहां पर जो है cultural discrimination लगाया है अब हम चलते हैं जी दूसरे पराग्राफ की तरफ very often many elders in society are not being treated well specially the young generation nowadays to not respect these elders we must take care of these old people of our society अब इसमें यह बताया गया कि दो किसम के लोग हैं कि यंग हैं को बुढे लोग हैं जो यंग हैं वो आजकल respect नहीं करते बुड़े लोगों की तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए बल्के उनका ख्याल करना चाहिए तो इसके अंदर जो है वो sexism discrimination है sexism के अंदर जो है वो यह होता है कि age के differences आ जाते हैं आपके gender के differences आ जाते हैं if we are talking about the males and female then we are talking about the sexism discrimination in this paragraph we have seen that the young generation nowadays do not respect the elder it means के we have two types of gender first one is the younger generation and the second one is the elders या वो जो बुड़े लोग है या जो वैश हो चुके हैं तो इसका मैंने इसलिए sexism discrimination लगाया है third paragraph है जी aazam had the physical handicap since he was seven due to this handicap he had faced many challenges in his life from the not being able to run to do sports तो दी क्लिम इन हिस बैड एक है बच्चे का विकर किया गया आजम का जो साथ साल से जो है वह हैंडी कैप है और उसकी लाइस के अंदर बहुत सारे मसाइल आएं और बहुत सारी चीज़ें हैं तो यहां पर जो है वह मैंने disability discrimination लगाया क्योंके वह जो बच्चा है वो अल्रेटी है तो इसलिए यहां पर disability discrimination बनता है अब फूर्थ परग्राफ है जो Mr. Ahmed told that the most of no one is interested in attending cyberpiety so it's decided to talk with the staff member myself so for every person I talked to Fred he she intend to attend cyberpiety I guess that Mr. Ahmed is nurturing from group against her अब यहां पर भी हमें जो है male और female का बताया गया जैसे हमने पहले paragraph के अंदर देखा था वहां पर यंगर और बुडे वाले में वहां पर age का difference था तो यहां पर जो है वो gender का difference है और मैंने आपको बताया था कि if we are facing the gender differences and age differences this belong to the facsium discrimination तो इसका जो है मैंने facsium discrimination लगाया है जो हमारा चौथा paragraph है अब हम चलते हैं जी आखरी paragraph पांच में की तरफ our organization is the one of the top organization of the country the reason I see for the progress is that every member of our team give his very best effort अब यहां पर जो मैंने है favoritism discrimination क्योंके वही लोग ज्यादा तरक्की करते हैं जो बगैर मेहनत के वह जो है favorite होते हैं अपने bosses के इसलिए वह बहुत जल्दी grow कर जाते हैं यह बहुत जल्दी जो है वह तरक्की कर जाते हैं तो यहां पर जो मैंने है favoritism discrimination discrimination लगा दिये नेक्स्ट हमारा था जी question number two उसमें भी हमें paragraph दिये गए थे उसमें जो paragraph दिये गए हैं उसमें हमें जो है वो barrier बताना था अब इसमें भी वही routine है मैं पहले paragraph पढ़ दूँगा और फिर आपको यह बताऊंगा कि मैंने यह वाला barrier क्यों select किया the meaning the word sign symbol and might different from the one person to another person and the same might be have hundred meaning so when message is sent by the sender to the receiver it might be interrupt wrongly in a communication process causing miss understanding between them अब इसके अंदर semantic barrier मैंने लगाया है क्योंकि जब आप किसी एक बंदे को message भे रहे हैं एक बंदा जो है वो दूसरे बंदे को message भेज रहा होता है और दर्मियान के अंदर वह message जो है वो interrupt हो जाता है with different signs with different symbols या कोई interpretation आ जाती है या कोई misunderstanding आ जाती है in communication या wrongly कोई chief deliver हो जाती है तो वो semantic barrier के अंदर fall करती है तो इसलिए manager है यहां पर semantic barrier लगा जिया next paragraph है this is a type of barrier in which environmental natural condition act and hindrance in communication in sending message from sender to the receiver organization environment and interior workspace design problem technological problem and noise are parts of these barrier अब जहां पर आपके पास environmental कोई barrier आ जाए या natural condition आ जाए आपको जह है office enter होने फे रोका जा रहा है आपके कोई workspace के अंदर को design के अंदर problem आ गया आपका कोई environment change हो गया तो यह जो सारे barrier हैं यह physical barrier होते हैं आप इनको असानी से remove कर सकते हो आप इसे असानी से हिटा सकते हो तो यह हमारे सारे जह हैं वो physical barrier के अंदर fall करते हैं तो मैंने भी इसका physical barrier लगा लिए नेक्स टैजी the influence of mental state that communicator creates the obstacle for effective communication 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 is highly influenced by the mental condition that the communicator are in and it's disturbed by the mental disturbance if the people involved in communication or not emotionally well they want able to communicate properly अब यहां पर देखें हमें mental influences की बात की गई है तो हम कह सकते हैं कि this belongs to the psychological barrier यह उसकी psyche है किसी भी बंदे की कि वह obstacle create करें effective communication करें या किसी को influence करें या किसी के माइड को influence कर रहा हो mental judgment कर रहा हो तो यह सारी psychological barrier के अंदर चीवे आती है fourth paragraph है जिए these types of barrier are mental walls that keep you away from the openly communicating your thoughts and feelings to other they prevent you from being yourself and living your life to the fullest individual with such barrier tends to external reserve cautious and insures तो यहां पर देखें हमें इस paragraph के अंदर जो है वो thoughts का जिकर किया गया है feelings का जिकर किया गया है जहां पर हमारे पाइप feelings आ जाएएगी जहां पर हमारे पाइप thoughts आ जाएएगी जहां पर हमारे पा thinking आ जाएगी किसी भी चीव की तो हम कह सकते हैं कि यह जो barrier है यह basically emotional barrier है emotional barrier बन जाता है जहां पर thoughts, feeling यह thinking वगरा यह फारी चीवे आ जाती है last paragraph question number two one of the most obvious barrier in the communication would be the ethic and think religious and social differences that may be exist trying to communicate if one doesn't know much about person society with the whom one is trying to communicate it will create the barrier because of not know how to start and end conversation जब हमें यह पता ना हो कि conversation कहांबे start करनी है कहांबे end करनी है तो it means कि we are saying different people who belongs to different culture, who belongs to different countries, who belongs to different religious, who belongs to different social network or social cycle जब हमारे पाफ different religious हो, different countries हो, different social differences हो, different आपके पाफ social circles हो और यह फारी चीवें जब different होंगी तो हम कह सकते हैं कि यह जो लोग है यह different culture से belong करते हैं तो इसलिए मैंने यहां पे cultural जो है वो barrier select किये है इस question number two के आखरी paragraph के लिए दोस्तों यह थी है हमारी assignment ENG301 Business Communication के हवाले से मुझे उमीद है आपको idea मिल गया होगा कि आपने अपनी assignment कैसे बनानी है तो मेरी फिर आप लोगों से गुजारिश है आप open कीजिए www.youtube.com slash teachers online for you वहाँ पे जाके आप CS101, MGT101, CS201, MGT201 और बहुत फारे lectures available हैं आप उनसे भी फाइदा उठाइए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी मेरे lectures share कीजिए thank you very much दोस्तों मिलते हैं अगली किसी एक वीडियो में अला हफिज